दोस्तो आप लोग परिशनल लोन लेके डिफोल्ट करते हो तो आप लोगों के पास एक ऐसा नोटीस आता है जो की कूट से पास किया हुआ ओडर है जो की सारफिसी एक्ट 2002 इस तरीके का मेल आप लोगों को देखने को मिलता है आपके पास आता है एक नोटीस की सारफिसी एक 2002 के तहट आपके उपर कारवाई किया जा रहा है और साती साथ आपका जो भी जबिन जाजा जो भी है घर जो भी चीज़ है वो कब्जा कर लेगा दोस्तो यह topic जो है बहुत serious topic है आप सभी से में request कर रहे हैं कि वीडियो देखे पुरा आप लोगों को अगर सही information चाहिए तो वीडियो पूरा देखना होगा तभी आप लोगों को पता चलेगा अगर आप पूरा information नहीं सुनते हो नहीं जानते हो तो बाद में दिक्कत और फिर आप पूछोगी कि सर यह हो गया अब मैं क्या करूँ यह आ रहा है मैं से यह क्या रहे है तो सभी से मेरी कुछ कर रहे हो कि आप लोग पूरा ध्यान से देखिए देखे दोस्तो अगर आप default करते हो loan डिफोल्ट करना क्या होता है आप सभी को पता है अलग से बात क जमीन जो है वो अपका घर जो है वो हम ले लेंगे परसनल लोन पर क्या यह कर सकता है यहां पर आम जंता को कानून के बारे में knowledge नहीं होता है जिसके वज़े से जिसका फायदा यह लोग उठाते हैं और आप लोग को डराते हैं ताकि आप लोग डरो और उनका पैसा वाप करें अगर पैसा नहीं है तो यह सब जो भी चीज़े करें आपको बस इग्णोर ही करना है डरना भिल्कुल भी नहीं है यहर विडियो में मैंने बोला तो इस विडियो हुआ है अगर आ जाता है तो आपको क्या हो सकता है तो यहां पर आप लोग को बता दू सर्फिसी एक्ट जो है वो सिक्यूर लोन पे यह लागू होता है बैंक के पास यह ऑथुरिटीज होता है कि अगर मानू कि आप कोई भी लोन ले रहे हो बरा अमाउंट का और आपका घर का पेपर सा बैंक में गिर भी रख दिये या फिर आप EMI के तोर पे गारी ले रहे हो तो वो क्या हुआ बैंक का एसेट हो गया गारी आपका एसेट नहीं हुआ लोन जब तक बैंकर रहेगा वो एसेट बैंक कर रहेगा अगर मानों डिफोल्ट करते हो तो उनके पास फूल ऑथुरिटी रहता है कि आपका घर जो गारी लिया है वो ऑक्षिन में बेचके उनका पैसा रिकवर कर सकते ही तो यही जो आपको ऑक्षिन में बेचने का जो ऑप्षिन होता है उन लोगों का तो वो हो परिसनल लोन पे लागू नहीं होता है यह सिर्फ और सिर्फ सिक्यूर्ट लोन पे होता है जो कि अगर आप बंदक रखते हो कुछ चीजे गोल्ड हो सकता है अपना प्रॉपर्टी पीपर्स हो सकता है लैंड पेपर हो सकता है तो यह सब जो है लागू होते तब परिसनल ल अगर आफ लोग से अगर आपने लौ पढ़े है तो आप लोगों को पता होगा कि यह सार्फिसी एक्ट क्या है जिन लोगों को नहीं पता है। तो आप लोगों को service से में request कर रहा हूं कि अगर आपके पास surface act का कोई notice आता है तो ignore करिए अगर आपने personal loan लिया है तो अगर आपका secured loan है अगर आपके पास surface act का notice आता है तो आप लोग थोड़ा सा साबदान हो जाए क्यूंकि आपका घर जो भी property है जो भी चीज़े आपने ग बलत फहमी हो जाता है बहुत सरे लोग बोलता है कि इस तरीके का message आ गया है इस तरीके notice आ गया है क्या करूं करना कुछ नहीं है समझना है सिर्फ कि आपको जो है ये लोग धरानी के लिए करते हैं ना कि आप लोगों को ये सब चीज़े करेगा originally कोट तक ये जा ही नहीं सक जा ही नहीं सकता क्या मतलब है जा सकता है उनके पास लेकिन जाता क्यों नहीं है बैंक जा सकता है क्योंकि वो इंडिविजुल्स को देता है ठीक है आपके बैंक मतलब आप एक जगा पे रहे रहे हो एक डिस्ट्रिक्ट में रहे हो उसका बैंक जो है आपके city में जो बैंक है, वहां से आपने लोन लिया है, फिमिन नहीं कर पा रहे हैं तो वो कर सकता है, वो आप अकेले हो या फिर दस-बीस आदमी है, उनके साथ ये case कर सकता है लेकिन आप समझो, लाको करोरो λोगों के उपर case कैसे कर सकता है? एक की उपर case कर भी दिया, तो दूसरे जो आदमी है उनको कैसे पता चलेगा भाई इसके उपर केस कर दिया है अब ऐसे ऐसे करते करते एक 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 के उपर अगर केस करेगा आप लोगों को पता है कि पेंडिंग केस कितना है अभी तक कोट में यह सब जो फैनेंसिल सिटुएशन में प्रॉब्लम्स में लगभग करोरो केस जो है पेंडिंग है इतना टाइम लगता है सिर्फ अखेला आपका केस तो नहीं चलेगा ना वहाँ पे लाखों केस चलता है तो इससे चलते क्या होगा दस साल बीस साल कितना सा लगेगा यहाँ पे कमपनिस को पता है ठीक है कि भाई बहुत लंबा प्र और तरीकों से जो है आप लोगों को डराने का कोशिस करते है बस इससे चलता कुछ नहीं तो आप सभी से में रिक्वर्ष कर रोगा आप लोग डरीये मन रोज मेरे विडियोस देखिए आप लोगों के मन के अंदर जो डर है वो खुद से ही निकल जाएगा यह लोग डरा हैं आप लोग इस trap में फस गया है तो आप लोग निकलने का सोचिए आप लोगो डरना नहीं है अगर आपके पस पैसा है आप payment करिएगा पैसा अगर नहीं है तो कोई कुछ नहीं कर सकता आपके साथ सिर्फ सिबिल डाउन होगा सिबिल के लिए आपको कोई चिंता करने की जर आज आपको सोचनी की जरूवत नहीं है, आज आपका बहतर होगा, आज आपका सीचुएशन सही करें, फ्यूचर खुद बखुद सही हो जाएगा, तो सिबिल जाओ, जो आप लोग समझते हो, कि सिबिल खराब हो गया है, अब जो है, क्या करूँगा, फ्यूचर में यह करू ट्रेड़ बोबे टीक के आप जाहिन जामार दोस्तों